असलाम लेकूम, वेलकम टू लाइवली कुकिंग आज हम बनाएंगे बीफ कोफटा करी इसके लिए हमें प्यास चाहिए प्यास हम दो अदद मीडियम साइस की लेंगे और इसे हम चौपर में डालेंगे लहसन के जवे हम लेंगे तीन से चार अदद इसे भी हम चौपर में डालेंगे जिंजर यानिके अद्रक हमें चाहिए एक इंच का टुकड़ा इसे भी हम स्लाइस में कट करके इसी में शामिल कर देंगे भारी मिर्चे हमें चाहिए दो से तीन अदद इसे भी हम इस तरह मोटा मोटा काटके इसमें डाल लेंगे हरा धनिया हमें चाहिए टूटू थी टेबल स्पून भर के ये भी हम इसी में शानल कर लेंगे और इसे हम अच्छे से चाप कर लेंगे अगर आपके पास चापर नहीं है तो आफ हरा धनीय और हरी मिर्चो को आप बारीख काट ले छुरी की मदद से और जो प्यास अद्रक और लेसन है तो इसे आप कदुकष की मदद से कदुकष कर ले मकसद इसे सिरफ बारीख करना है यह आप देख सकती है कि अच्छे से ये बारीख हो गया है अब हम इसमें कीमा एट करेंगे, मैं यहाँ पे 500 ग्राम बीव का कीमा यूज़ कर रही हूँ और मैं यह बात बताती जाओं कि आप फ्रेश कीमा यूज़ करें जो कि होममेड हो और अगर आप बजार से बिलाएं तो ताजा बनाया हुआ आप खरीदे ताजा बना हुआ आप इसमें यूज़ करें इसमें हम 3 टेबल स्पून भरके भूने वे चन्नों का पाื डालेंगे वन टेबल स्पून हम इसमें भुना हुआ और कुटा हुआ धनिया डालेंगे वन एड़ाफ टी स्पून हम इसमें भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा एड़ करेंगे गरा मसाला ये भी ताजा ग्राइंड किया हुआ है ये हम इसमें डालेंगे टू टी स्पून सुर्ख मर्च का पाउडर हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून अगर आपको कब मर्चे पसंद हो तो आप हरी मर्चे और सुर्ख मर्चे अपनी टेस्ट के साफ से एड़ेस्ट कर सकती हैं घी हम इसमें एड़ करेंगे वन टेबल स्पून भरके इससे कौफती बहुत सॉफ्ट रहेंगे नमक हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून में आपे वन टेबल स्पून यूज़ करी हूँ आप अपने टेस्ट के साफ से एड़ेस्ट कर सकती है एक अदत हम इसमें अंडा एड़ करेंगे अब हम इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे फिर से हमने इसे इसी तरह चॉप कर लेना है अगर आपके पाद चॉपर नहीं है तो परी कीमा आप लें जो के दो बार मशीन से निकला हुआ हो और इसी तरह सारी चीज़े इसमें शामिल करके आप इसी तरह का मिक्सर बना लें अच्छे से से गून लें तो ये मिक्सर आपका बन जाएगा ये मिक्सर हमारा त्यार है अगर बहुत ज़्यादा नारंग हो रहा हो मिक्सर तो आप इसे 15-20 मिनिट के लिए फ्रिज में रख दे और इसके बाद आप इसके कौफते बना सकती है ये इस तरह करके अब हम इसके कौफते बनाएंगे छोटे या बड़े ये आप अपने मर्जी के साब से बना लें मैं हमें थोड़े मीडियम साइज के बना रही हूँ हाथों पर पानी लगाते हुए इस तरह करके हम मीडियम साइज के कौफते बना लेंगे सारे कौफते इसी तरह बिना क्रेक्स के दबा दबा कर हमने बना लेने हैं और इससे हमने फ्रिज में रख लेना है अब हम इसके लिए करी बनाएंगे करी बनाने के लिए हम एक पॉट लेंगे और इसमें हम तक्रीबर आधा कप ओयल डालेंगे 3-4 हम हरी इलाइची इसमें तोड़के डालेंगे हलका सा फ्राय करेंगे और इसके बाद हम इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ करेंगे एक टेबल स्पूल भरके हमने इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ कर लेना है अच्छे से हमने इसे भूल लेना है अब हम इसमें टोमेटो प्यूरी एड़ करेंगे मैं तीन अदर्द मीडियम साइस के टमाटो मेने लिये जिसे मैंने बना पानी के इसमें हम नमक आट करेंगे वण टी स्पून टेस्ट के साफ से आप एड़्जस्ट कर लें चजर्ण पाओडर के ये इसमें भेलेंगे की तावस चाशलें हमें से चोपाओड़ां से आप से आप। हल्दी पाओडर पाओड़ां जिपार हमें हमें डालेंगे या हमें चोपड से छ lifesy scoove एक्रक्राथ जीरा पाउडर हम इसमें डालेंगे वान टेबल स्पून अब हम इसे अच्छे से भूनेंगे साथ ही मैं इसमें यहां पर वन टी स्पून भरके देगी लाल मिर्च या फिर कश्मीरी मिर्चे जिसे कहते हैं तो वह मैं इसमें वन टी स्पून एट करूंगी इसे बहुत ही अच्छा सा कलर आता है ग्रेवी का अच्छे से हम इसे फ्राइ करेंगे इसे हमने फ्राइ करने के लिए छोड़ देना है जब तक कि मसाला अच्छे से भून जाए और जो टमाटर है जो हमने इसमें टमाटर प्यूरी एट की है तो इसका पानी अच्छे से खुश्क होना चाहिए और इसका अलग हो जाना चाहिए अब हमें एक ब्लेंडर लेंगे ब्लेंडर में हम एक कप दही एट करेंगे दही अच्छा वाला होना चाहिए ठिक वाला होना चाहिए पानी इसमें ज्यादा नहीं होना चाहिए और जो दही है ये खटा भी ना हो इसमें हम ब्राउन कीवी प्याज एट करेंगे एक अदत लाज साइस प्याज मेंने अगर बहुत ज्यादा ब्रॉण करेंगे तो ग्रीवी अच्छी नहीं बनेगी इसका हम पेस्ट बना लेंगे यह देख सकती है कि जो हमने टमाटर ब्लेंड करके इसमें एड किये थे तो वह अच्छे से फ्राइ हो गए है यह अलग से इसका ऑईल निकल रहा है अब हम इसमें पेस्ट एड करेंगे जो कि हमने अभी बनाया है दही और प्यास का ब्रॉण प्यास का वह हम इसमें एड करेंगे सारा और अच्छे से हमने इसे भून लेना है अब हमने मसाले को तक्रीबन 8-10 मिनट के लिए भूनना है पहले के 3-4 मिनट हमने इसे ऐसे ही भूनना है और इसके बाद ढख के हमने इसे रख लेना है अब हम इसे ढख कर रखेंगे और इसके बाद हम इसे फिर से भूनते जाएंगे आठ से 10 मिनट लगते हैं मसाला भूनने में अगर नीचे लग रहा हो ताप इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकती हैं लेकिन यह है कि जितना अच्छा आप मसाला भूनेंगी तो उतने ही अच्छे इसकी ग्रेवी बनेगी करी बहुत ही जबरदस बनेगी नमक हम इसमें इसमें थोड़ा सा भूनाओा और कुटा हुआ जीरा मज़ीद एड़ करें हूँ हाफ टीस्पून में यहां पे इसमें भूनाओा और कुटा हुआ जीरा अट करोंगी अच्छे से बून लोंगी याद रखे कि इससे पहले जो मैंने जीरा पाउडर डाला था वह सिम्पल पाउडर था वह मैंने भूनाओा नहीं था इस टेज़ पर जब मैं डालूंगी तो वह मैंने भूनाओा है और इसका पाउडर मैंने बना कर इसमें एड़ कर लिया है अब हम फिर से कौफते निकाल कर इसमें एड़ करेंगे मसाला हमारा अच्छे से त्यार हो गया है और इ से पका रही हो याद रखें कि एक तो खुले मूँ वाली देचकी कढ़ाई कुछ भी हो आप खुले मूँ वाली ले और इस तरह करके पकड़ के आप इसको ऐसे हिलाएं इस तरह करके आपने इसको हिला लेना है और आंच हलकी करके ढखकर हमने इसे 5-6 मिनट पहले के 5-6 अब हम इसमें उबलता हुआ पानी एड़ करेंगे एक ग्लास में यहां पेस में उबलता हुआ पानी एड़ करेंगे और हलका हलका सा मिस्तर करके इसमें चम्मत चला लेंगे बहुत ही हलका सा कौफता को हम टर्न कर लेंगे हलके हलके से इसरा करके और अब हम इसे ढग कर 10 मिनट के लिए पकाएंगे 10 मिनट हो चुके हैं ग्रेवी हमारी रेडी है आपको जितनी ग्रेवी पसंद हो आप उतनी ग्रेवी रख सकते हैं आखिर में हम इसके उपर 1.5 टी स्पून गरम मसाला एड़ करेंगे बुना हुआ और कुटा हुआ जीरा मैं यहां पे इसमें थोड़ा सा फिर से एड़ करी हूँ यह आपके टेस्ट पर डिपेढ़ना अगर आपको बहुत ज्यादा नहीं पसंद तो आप इसे एवाइड कर सकती है आप मत डालें इसमें हम फैने ग्रीक लीव्स यानिके मेथी डालेंगे खुश्क मेथी जिसे कहते कसूरी मेथी वह हम इसमें 1 टी स्पून डालेंगे और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा झालैंक दोदिध दूलेंगे शक्राइब िृक्षा